Hello friends, मैं सुशील आप सभी को SKstudy times में स्वागत करता हूं। दोस्तों अभी हम इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे दोस्तों Percentage का। जी दोस्तों Percentage यानी कि प्रतिशत के दोस्तों टोटल के टोटल पांच जो है महत्वपूर्ण प्रश्न आपको बताए जाएंगे, इसलिए इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर रखें ताकि एक भी प्रश्न आपको एग्जाम में ना छूटे। तो चलेंगे दोस्तों हम लोग क्वेश्चंस की ओर। जी हाँ दोस्तों, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की, तो कहता है कि एक परीक्षा में पैंतीस प्रतिशत परीक्षार्थी विज्ञान में उत्तीर्ण हुए जबकि चालीस प्रतिशत परीक्षार्थी गणित में उत्तीर्ण हुए। यदि उस परीक्षा में पच्चीस प्रतिशत परीक्षार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण हुए हों तो उस परीक्षा में कुल कितने प्रतिशत विद्यार्थी दोस्तों अनुत्तीर्ण हो गए हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन दोस्तों फटाफट हम लोग बना लेंगे। तो यहाँ देखेंगे अगर पास Percentage निकालते हैं दोस्तों, यहाँ से पास Percentage निकालते हैं यहाँ से, तो चूंकि नहीं बोल रहा है हमें फेल, तो पास Percentage का दोस्तों formula क्या होता है, formula होता है x plus y minus z percent, ठीक है, माइनस जेड परसेंट, यानी कि ये जो एक विषय में उत्तीर्ण हुआ ये दूसरे विषय में उत्तीर्ण नहीं हुआ, और ये जेड जो है दोस्तों दोनों विषयों में उत्तीर्ण हुआ है। तो इस तरह से जो है हम लोग इसमें ट्रिक लगाएंगे और बहुत ही सुंदर ट्रिक और बहुत ही कम समय में आपका क्वेश्चंस बन के तैयार हो जाएगा। तो देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे दोस्तों, पास परसेंट अगर निकाल रहे हैं तो यहाँ से जो है पैंतीस परसेंट हो गया, ठीक है। तो पैंतीस परसेंट जो हो गया, पैंतीस परसेंट यहाँ पे विज्ञान में उत्तीर्ण हुए हैं और प्लस जो है दोस्तों चालीस परसेंट परीक्षार्थी गणित में उत्तीर्ण हुए हैं। तो उन परीक्षाओं में पच्चीस परसेंट परीक्षार्थी दोनों में उत्तीर्ण हुए, तो यहाँ क्या करेंगे दोस्तों, माइनस पच्चीस परसेंट कर लेंगे, ठीक है, माइनस पच्चीस परसेंट कर लेंगे। तो आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे दोस्तों पैंतीस परसेंट और चालीस परसेंट यानी कि कितना हो जाएगा दोस्तों, फटाफट बताएं, पैंतीस परसेंट और चालीस परसेंट यानी कि पचहत्तर परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट, तो यहाँ से निकल के कितना आ रहा है पचास परसेंट, यानी कि पचास परसेंट स्टूडेंट जो है दोस्तों उस परीक्षा में क्या हुए हैं, उत्तीर्ण हुए हैं। और हमें पूछ क्या रहा है, अनुत्तीर्ण। तो टोटल Percentage कितना होता है कहीं भी, तो हंड्रेड होता है। तो हंड्रेड माइनस पचास परसेंट, हंड्रेड माइनस पचास परसेंट, तो कितना परीक्षार्थी जो होगा दोस्तों अनुत्तीर्ण, यानी कि फेल कितना विद्यार्थी करेगा, तो पचास प्रतिशत स्टूडेंट जो है अनुत्तीर्ण हो जाएगा। यानी कि हमारा राइट आंसर किसके साथ जाएगा दोस्तों, ए के साथ जाएगा, जो कि बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप समझ रहे होंगे, कहीं भी आपको दिक्कत नहीं रहेगी। जहाँ भी दिक्कत है दोस्तों आप कमेंट जरूर कर ले। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो लाइक भी कर लीजिए, अपने दोस्तों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए ताकि वो इन वीडियो का लाभ ले सके। चलेंगे हम लोग दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ट्रिक के। जी हाँ मेरे दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्या कहता है कि एक परीक्षा में तीस प्रतिशत परीक्षार्थी अंग्रेजी में फेल हुए जबकि पैंतालीस परसेंट परीक्षार्थी दोस्तों गणित में फेल हुए। यदि उस परीक्षा में पंद्रह प्रतिशत परीक्षार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण हुए हो तो उस परीक्षा में कुल कितने परीक्षार्थी जो है अनुत्तीर्ण हुए हैं। बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है दोस्तों। तो फेल करने वाले स्टूडेंट का Percentage पूछ रहा है, तो हम यहाँ से निकालेंगे दोस्तों फेल Percentage निकाल लेंगे, ठीक है।
और फेल percentage निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, सबसे पहले पास करने वाले फेल करने वाले विद्यार्थी यहाँ कितना है, तीस परसेंट, तो तीस परसेंट दोस्तों यहाँ से है और दूसरे सब्जेक्ट में पैंतालीस परसेंट फेल हो रहा है, तो इन दोनों को ऐड करके और जितना उत्तीर्ण हुए हैं दोनों विषयों में उन्हें माइनस पंद्रह परसेंट कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ से आप देख रहे हैं तीस परसेंट और पैंतालीस परसेंट दोनों को जुड़ जाएगा दोस्तों, पचहत्तर परसेंट आ रहा है और उसमें माइनस पंद्रह परसेंट कर लेंगे, और जब माइनस पंद्रह परसेंट कर लेंगे यहाँ से तो हमारा आंसर आ रहा है दोस्तों पचास परसेंट। ठीक है, नहीं नहीं पचास परसेंट नहीं आ रहा दोस्तों, आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे यहाँ से जीरो और सात में से गया छः, यानी कि साठ परसेंट दोस्तों हमारा राइट आंसर आ रहा है, जो कि ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा, जो कि बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आप समझ रहे होंगे, कहीं भी दिक्कत नहीं होगी। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों। अगर ये क्वेश्चन आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक भी जरूर कीजिए दोस्तों, अपने दोस्तों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि वो भी इन क्वेश्चंस का लाभ ले सके। क्यों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पे क्या कहता है कि एक परीक्षा में पैंतीस पैंसठ प्रतिशत परीक्षार्थी अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए यानी कि पास हो गए, जबकि सत्तर प्रतिशत परीक्षार्थी जो है दोस्तों गणित में पास हुए। यदि उस परीक्षा में तिहत्तर प्रतिशत परीक्षार्थी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हो गए तो उस परीक्षा में कुल दो सौ अड़तालीस परीक्षार्थी अनुत्तीर्ण उत्तीर्ण हुए यानी कि पास हुए हो, तो उस परीक्षा में बैठने वाले कुल परीक्षार्थी की संख्या कितनी थी। बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है दोस्तों और सारे के सारे क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम लेवल क्वेश्चन है, इसे आप जरूर देख लीजिए। क्या कहते हैं दोस्तों कि पैंसठ परसेंट परीक्षार्थी जो है अंग्रेजी में, तो हमें पूछ क्या रहा है, पास होने वाले ना दो सौ अड़तालीस उत्तीर्ण हुए, तो हम यहाँ से अगर पास percentage निकाल ले तो पास percentage निकालने के लिए दोस्तों यहाँ से देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे पैंसठ परसेंट जो विद्यार्थी है वह क्या हुआ है, अंग्रेजी में पास किया है, और सत्तर प्रतिशत विद्यार्थी है वह गणित में भी पास कर गया है। और फेल कितना किया है, फेल किया है दोस्तों यहाँ से तिहत्तर प्रतिशत परीक्षार्थी जा तो दोनों विषय में अनुत्तीर्ण हो गया यानी कि फेल हो गया, तो माइनस हो जाएगा तिहत्तर परसेंट। ठीक है, तो आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं दोस्तों यहाँ से पैंसठ परसेंट और सत्तर परसेंट, तो यहाँ से पैंसठ परसेंट और ये माइनस प्लस तो माइनस तीन परसेंट आ रहा है ना, और यहाँ से जो आएगा पैंसठ में तीन घट जाएगा तो कितना हो जाएगा दोस्तों, बासठ परसेंट आ रहा है। यानी कि पास percentage जो आया है दोस्तों कितना परसेंट पास किया है, तो बासठ परसेंट जो है स्टूडेंट इस एग्जाम्स में पास कर गया। लेकिन क्वेश्चंस क्या कहता है, उस परीक्षा में कुल कितना परीक्षार्थी उत्तीर्ण हुए दोस्तों, दो सौ अड़तालीस।
यानी कि यही बाईस बाईस बासठ परसेंट जो है दोस्तों दो सौ अड़तालीस के बराबर होगा। तो जब बासठ परसेंट दो सौ अड़तालीस के बराबर है तो टोटल स्टूडेंट एग्जाम्स में कितने बैठते हैं, एक सौ परसेंट बैठते हैं। कहीं भी percentage सौ पे ही निकाला जाता है। तो जब एक सौ percentage के लिए निकाला जाए तो क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, तो दो सौ अड़तालीस बटा बासठ और मल्टीप्लाई एक सौ, यही आएगा। अब इसको हम लोग काट देते हैं दोस्तों। अगर दो से काटते हैं तो आप देख रहे हैं दोस्तों, दो से अगर काटते हैं तो दो से क्या आएगा, दो तिहाई छः, दो इकाई दो, दो अट्ठे चौबीस, दो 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 इकाई, एक मिनट एक मिनट, यहाँ से दो इकाई दो, दो दूनी चार और दो चौक आठ, कट रहा है ना। अब देखेंगे अगर इकतीस से इसको काटते हैं तो इकतीस से चार बार में कट रहा है, तो चार मल्टीप्लाई एक सौ, चार मल्टीप्लाई एक सौ, तो टोटल का टोटल निकल के क्या आ जाएगा दोस्तों, चार मल्टीप्लाई एक सौ, तो यहाँ से हमारा चार सौ जो है टोटल का टोटल स्टूडेंट आंसर्स आ रहा है। तो कुल परीक्षार्थी कितने बैठे थे एग्जाम में, तो चार सौ बैठे, यानी कि राइट आंसर हमारा डी चला जाएगा दोस्तों, जो कि बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप समझ रहे होंगे, कहीं भी आपको दिक्कत नहीं हो रही। अगर दोस्तों अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटी के चिन्ह को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको जो है सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलेंगे दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर, और बहुत ही सुंदर और आसान क्वेश्चंस आपके स्क्रीन पे। क्या कहता है कि एक वस्तु का मूल्य पाँच हजार रुपया है, उसके मूल्य में पहले दस प्रतिशत, जी दोस्तों उसके मूल्य में पहले दस प्रतिशत की वृद्धि की जाती है, उसके बाद बढ़े हुए मूल्य पे पाँच परसेंट की कमी की जाती है, उसके बाद घटे हुए मूल्य पे फिर बीस परसेंट की वृद्धि की जाती है। तो इस प्रकार वस्तु का नया मूल्य क्या होगा। बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, आप इसे जरूर देखिए। इस तरह के क्वेश्चन दोस्तों exams में बार बार पूछे जाते हैं, तो आपको देखना यहाँ से अनिवार्य हो जाता है। तो वस्तु का मूल्य जो है दोस्तों कितना है, पाँच हजार है, ठीक है। अब देख रहे हैं अपने स्क्रीन दोस्तों, वस्तु का मूल्य पाँच हजार हो गया। अब क्या कहता है कि दस परसेंट की वृद्धि हुई, कितना हुई, दस परसेंट की वृद्धि हो जाती है, फिर पाँच परसेंट की कमी हो जाती है उसी में, और फिर बीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है, यही है ना। तो इस प्रकार वस्तु का जो नया मूल्य होगा वह क्या होगा। तो अगर हम पाँच हजार का दस परसेंट वृद्धि करते हैं, यानी कि एक सौ में दस की वृद्धि हुई, यानी कि एक सौ दस बटा एक सौ, यानी कि एक सौ में दस की वृद्धि होगी दस परसेंट की, ठीक है। अब जो ये निकल के आएगा उसी में पाँच परसेंट की कमी भी हो गई, यानी कि पाँच परसेंट की कमी कर दे तो पंचानवे बटा एक सौ लिख सकते हैं। डायरेक्ट हम लोग निकाल रहे हैं इसलिए डायरेक्ट लिख रहे हैं, और ट्रिक के माध्यम से भी इसे तुरंत खत्म कर देंगे, ठीक है।
अब क्या कहता है, इतना जो हुआ है इसका 20 परसेंट फिर वृद्धि हो जाता है, यानी कि 120 बटा एक सौ हो जाएगा, 120 बटा एक सौ हो जाएगा। अब देखेंगे दोस्तों हम लोग अगर इसे काटेंगे, कट करेंगे तो यहाँ से सबसे पहले तीन जीरो है और यहाँ से तीन जीरो ख़त्म कर दीजिए, यहाँ से तीन जीरो ख़त्म हो गया। अब देखिए यहाँ से ये ख़त्म हो गया तो ये भी ख़त्म हो गया, ये ख़त्म हो गया तो ये भी ख़त्म हो गया। नीचे क्या बच रहा है दोस्तों, दस बच रहा है, ठीक है। अब देखेंगे हम लोग यहाँ से, यहाँ ग्यारह बच रहा है, यहाँ पंचानवे बच रहा है, और तो यहाँ से अगर पंचानवे काट दे दोस्तों, उन्नीस पचे पंचानवे, दो पचे दस, और यहाँ से दो काट दीजिए, छः दूनी बारह। तो आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे दोस्तों, यहाँ से जो आ रहा है, इसको कलर चेंज कर लेते हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो। यहाँ से देखिए पाँच बच रहा है, यहाँ से ग्यारह बच रहा है, यहाँ से उन्नीस बच रहा है, यहाँ से छः बच रहा है। तो पाँच को मल्टीप्लाई करेंगे ग्यारह से तो कितना हो जाएगा, पचपन हो जाएगा। और इसको मल्टीप्लाई में रखते हैं, उन्नीस को छः से मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों तो एक सौ चौदह हो जाएगा। और जब इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिएगा आप तो बासठ सौ सत्तर जो है दोस्तों नया मूल्य निकल के आएगा, जो राइट आंसर होगा। तो हमारा राइट आंसर किसके साथ जाएगा दोस्तों, बी के साथ जाएगा, जो कि बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप समझ रहे होंगे, कहीं भी दिक्कत नहीं होगी। चलेंगे हम लोग लास्ट क्वेश्चन की ओर, और ये percentage का लास्ट वीडियो है। इससे पहले दोस्तों चौदह वीडियो बनाया गया है, जिसका लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्ले लिस्ट के रूप में मिल जाएगा। और फिर अगला चैप्टर जो दोस्तों आपके कमेंट पे ही मैं बनाऊंगा, तो आप जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें कि अगला चैप्टर आप कौन सा चाहते हैं, तो वही वीडियो आपके लिए बनाई जाएगी। चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्या कहता है, एक परीक्षा में पचपन परसेंट परीक्षार्थी विज्ञान में पास हुए, जबकि पैंतालीस परसेंट परीक्षार्थी दोस्तों अंग्रेजी में पास हुए। यदि उस परीक्षा में 25 परसेंट परीक्षार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण हुए हो तो उस परीक्षा में बैठने वाले कुल 1000 परीक्षार्थी में से कितने परीक्षार्थी केवल एक ही विषय में उत्तीर्ण हुए। बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है, आपसे ध्यान से जरूर देखिएगा। क्या कहता है कि 55 परसेंट परीक्षार्थी विज्ञान में पास हुए और 45 परसेंट अंग्रेजी में, लेकिन क्या हुआ दोस्तों वहाँ पे उस परीक्षा में 25 परसेंट परीक्षार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण हुए हैं। 25 परसेंट वैसे स्टूडेंट हैं जो दोनों विषय में उत्तीर्ण हुए थे, यानी कि पचपन परसेंट में ये पच्चीस परसेंट भी जुड़ा हुआ है। तो मान लेते हैं कि विज्ञान में पास करने वाले जो स्टूडेंट होंगे, साइंस में जो होंगे दोस्तों, साइंस में पास करने वाले, तो अगर टोटल पचपन परसेंट है सिंगल सिंगल और दोनों में पास करते हैं पच्चीस परसेंट, तो सिंगल जो सिर्फ साइंस में पास किए होंगे तो वो तो तीस ही परसेंट स्टूडेंट पास किए होंगे। अगर बात करते हैं यहाँ से अंग्रेजी की, जी हाँ दोस्तों अंग्रेजी की बात करते हैं, इंग्लिश की बात करते हैं, तो ये पैंतालीस परसेंट हो गया और इसमें पच्चीस परसेंट माइनस होगा, चूँकि ये पच्चीस परसेंट दोनों विषय में पास करते हैं, तो यहाँ से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, बीस परसेंट जो है अंग्रेजी में पास किया। तो हमारा क्वेश्चन क्या पूछ रहा था, तो उस परीक्षा में बैठने वाले कुल एक हज़ार परीक्षार्थियों में से कितने परीक्षार्थी जो है केवल एक ही विषय में पास किया, तो तीस परसेंट यहाँ, बीस परसेंट यहाँ, तो टोटल का टोटल पचास परसेंट जो होगा दोस्तों एक ही विषय में पास करने वाले स्टूडेंट होगा। तो यहाँ जो है फटाफट हम percentage को तोड़ देंगे, तो यहाँ से टोटल एक हज़ार स्टूडेंट, यहाँ कलर चेंज कर लेते हैं, यहाँ से टोटल का टोटल एक हज़ार स्टूडेंट और एक हज़ार स्टूडेंट कितना परसेंट दोस्तों, पचास परसेंट। तो एक हज़ार का पचास परसेंट ये और ये ये कैंसिल, तो यहाँ से आ जाएगा कितना दोस्तों, देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे, यहाँ एक हज़ार हो जाएगा ना, एक हज़ार, ठीक है। तो ये और कैंसिल, तो यहाँ से जो आ निकल के आएगा दोस्तों सीधे के सीधे पाँच सौ स्टूडेंट जो है आ रहा है, यानी कि पाँच सौ स्टूडेंट ऐसे हैं जो एक ही विषय में उत्तीर्ण हुए हैं। यानी कि यहाँ से हमारा राइट आंसर दोस्तों किसके साथ जाएगा, ए के साथ जाएगा, जो कि बिल्कुल राइट आंसर होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको सारी की सारी क्वेश्चन समझ में आए होंगे, कहीं भी दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली मेम्बर और अपने फ्रेंडशिप के बीच शेयर भी कीजिएगा, ताकि वो भी इन वीडियो का लाभ ले सके और उज्जवल भविष्य अपना बना सके। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं दोस्तों, मिलेंगे हम लोग नई वीडियो में नई जोश, नई एनर्जी, नई मॉर्निंग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। अपने आसपास स्वच्छता बनाए रखिए। धन्यवाद।